कहिए कैसे हैं आप? स्मार्ट कैसे बने, स्मार्टली काम कैसे करें? देखिए, काम तो हम सभी करते हैं और काम करना भी चाहिए, लेकिन अगर काम को स्मार्टली किया जाए, स्मार्ट ढंग से किया जाए, तो हमारा समय भी कम लगता है, एनर्जी भी कम लगती है और रिजल्ट्स भी बहुत पॉजिटिव आते हैं। देखिए, दो तरीके से हम काम करते हैं। एक तो बहुत हार्ड वर्क, मतलब लगे हुए हैं, आठ आठ नौ नौ घंटे लगे हुए हैं, किए जा रहे हैं काम, किए जा रहे हैं, पता नहीं क्या होगा, स्ट्रेस अलग से हो रहा है, ये नहीं पता कि सक्सेस होगी नहीं होगी। और एक होता है smart work. Smart Work में हम काम कर रहे हैं सारे पहलुओं पर, मतलब सोच समझ कर, विचार कर कर, इसको और बेहतर ढंग से कैसे किया जाए, ऐसी सोच लगाकर फिर हम कोई स्टेप उठाते हैं, फिर हम काम करते हैं, फिर उसके रिजल्ट्स बहुत अच्छे मिलते हैं। तो अगर हम दोनों को देखिए, हार्ड वर्क करना भी ज़रूरी है, पर अगर हार्ड वर्क को ही स्मार्टली किया जाएगा, स्मार्ट ढंग से किया जाएगा, तो उसके रिजल्ट्स बहुत पॉजिटिव आते हैं। देखिए, मैं अपनी बात को क्लियर करने के लिए एक छोटा सा एग्जाम्पल देती हूँ। जैसे थर्स्टी क्रो है, कहानी हम सब ने पढ़ी है बचपन में, तो सभी ने सुनी है, अब बच्चों को भी चाहे सिखाते होंगे, सुनाते होंगे कि एक कौवा था, प्यासा था, उसको मतलब जैसे बहुत प्यास लग रही थी और एक जंगल में गया, वहाँ पे एक बर्तन देखा, वहाँ पे थोड़ा सा पानी था, तो वो गया, एक पत्थर लेके आया, डाला, एक पत्थर लेके आया, डाला, फिर पानी ऊपर आ गया, उसने पानी पिया और वो चला गया, है ना। आज के संदर्भ में कौवा भी प्यासा है, उसको प्यास भी लगी है, इधर उधर घूम भी रहा है, वो देख रहा है एक बर्तन में पानी रखा है थोड़ा सा। अब वो क्या करेगा, वो जाता है, उड़ के आता है और एक चीज़ लाता है, वो होती है स्ट्रॉ, पाइप बोलते हैं ना जिसको, स्ट्रॉ जैसे मुंह से लगाकर उसमें डाली और पानी पी लिया। मतलब हार्ड वर्क किया उस कौवे ने, पहले वाले कौवे ने, और इस कौवे ने स्मार्ट पानी तो पी लिया। उसका गोल क्या था, उसको पानी ही पीना था ना, बिना मेहनत किए पानी पी लिया। आज जो मैं बात कर रही हूँ, मैं इसी बारे में कर रही हूँ कि हम आ, मतलब काम को किस तरह से करें, किस तरह से करें कि हमें उसके रिजल्ट्स भी पॉजिटिव मिले, हमारी मतलब एनर्जी भी, एफर्ट्स भी सब कम लगे, पर रिजल्ट्स बहुत अच्छे मिले। तो इसी बारे में मैं आपको एग्जाम्पल्स बताती हूँ कि किन किन बातों का ख्याल रखना चाहिए, ठीक है। पर ख्याल रखने की बात से सबसे पहले जो ज़रूरी है, मतलब पॉइंट्स बताने से पहले ज़रूरी है, वो ये है कि आपको अपना ख्याल रखना होगा। हम अपने खुद सबसे बड़े रिसोर्स हैं, इसकी वैल्यू नहीं समझते। देखिए, हम बात कर रहे हैं हार्ड वर्क की, हम बात कर रहे हैं Smart Work की, पर अगर हम अपना ख्याल ही नहीं रखेंगे, हम ही फिट नहीं होंगे, हम ही एकदम एक्टिव नहीं होंगे, तो हम कैसे कर पाएंगे काम?
इसलिए अपना ख्याल रखना, अपनी डाइट का ख्याल रखना, अच्छी नींद लेना, खूब घूमना फिरना, मतलब अपने आप को एकदम फिट रखना है, तब बात बनेगी। तो सबसे पहली कंडीशन तो यही है कि खुद फिट रहना है, एकदम मतलब अटेंटिव, बिल्कुल फिट, ये चीज़। अब मैं शुरू करती हूँ कि किन किन बातों का ख्याल रखना चाहिए। देखिए, मैं ना आपको सीधा सीधा एग्जाम्पल्स ही देती हूँ ताकि आपको बिल्कुल क्लियर हो जाए, ये हार्ड वर्क smart work के बारे में एकदम क्लियर हो जाए। देखिए, दो फैमिलीज़ हैं, मान लीजिए दो फैमिलीज़ हैं, मतलब दोनों में ही हस्बैंड वाइफ, दो बच्चे हैं और एक लेडी उस घर की, जैसे हाउसवाइफ हैं दोनों ही, एक लेडी तो सारा दिन पिसती रहती है घर में, मतलब उसके पास टाइम ही नहीं है, सुबह से रात तक। सुबह उठती है, पूछती है हस्बैंड से क्या बनाऊं, फिर बच्चों से, फिर लंच में क्या बनाऊं, फिर सारा दिन रसोई में, फिर डिनर में क्या बनाऊं, सारा दिन मतलब ऐसे ही जाता है, किचन में ही जाता है, उसके पास टाइम ही नहीं होता। वहीं दूसरी फैमिली, वो लेडी मतलब उसके पास टाइम ही टाइम है, वो अपने लिए टाइम निकालती है, कुछ ना कुछ क्रिएटिव करती है। फैमिली दोनों की सेम है, तो अंतर क्या है, ये ये डिफरेंस क्यों है कि एक सारा दिन परेशान रहती है और एक इजी रहती है? उसकी वजह है कि जो दूसरी वाली है वो टाइम मैनेज करके चलती है, मतलब टाइम का पूरा ख्याल रखती है, मतलब उसने एक चार्ट बना रखा है, डेली रूटीन उसकी सेट है। देखिए कितना फ़र्क पड़ जाएगा। आप ये चीज़ अपना लेंगे तो आपको कोई स्मार्ट ना कहे हो ही नहीं सकता, आपको सभी स्मार्ट कहने लगेंगे अगर आप ये टेक्निक अपना लेंगे कि टाइम को मैनेज करके चलना है। उस लेडी ने क्या किया हुआ था, जैसे कि जो पहली वाली थी जो बिल्कुल मिसमैनेज रहती है, परेशान रहती है, उसने क्या किया हुआ था, जैसे पूछती रहती थी क्या बनाऊं क्या बनाऊं, फिर वो बनाना, फिर मतलब उसका टाइम, आधी एनर्जी तो इसी में वेस्ट हो जाती थी। दूसरी वाली जो कि बहुत अच्छा काम कर रही है, उसने क्या किया था कि उसने पहले ही पूछ रखा था, मतलब फैमिली मेम्बर से कि क्या क्या बनेगा। और इतना ही नहीं, जैसे मंडे को breakfast lunch dinner, Tuesday breakfast lunch dinner, Wednesday breakfast lunch dinner, सब उसने लिख के और किचन में लगा रखा था। और जैसे मंडे है तो मंडे को उसने वही वही चीज़ें देखी और वो कोशिश करती थी कि एक साथ ही सब चीज़ें बना ले आज के दिन की, मतलब रात तक की। और जहाँ तक चपाती की बात है, जहाँ तक चावल की बात है, वो तो गर्म बना के देती थी, पर एक साथ ही आधा घंटा उसको एक्स्ट्रा लगता था, पर वो लंच की भी तैयारी कर लेती थी, मेन मेन तैयारी कर ली, ऐसे ही डिनर की भी, ताकि जब बच्चे आए तो उनको टाइम दे पाए, शाम को हस्बैंड आए तो उनको टाइम दे पाए, मतलब रसोई में ना लगी रहे, परेशान ना रहे, प्लस अपने लिए भी समय निकालती थी। तो टाइम को अगर मैनेज करके चलेंगे तो वो बहुत स्मार्ट कहलाएंगे। मतलब ये चीज़ तो हंड्रेड परसेंट है, ये आ, बहुत सारी हाउसवाइफ्स जैसे कि मैसेजेस भी आते हैं कि सारा दिन फुर्सत ही नहीं मिलती, अपने लिए समय कैसे निकालें, तो ये तो हम निकाल सकते हैं। मैं बहुत कमेंट्स में भी लिखती हूँ कि हाँ, हम टाइम को मैनेज करके अपनी डेली रूटीन सेट करके हम कुछ भी कर सकते हैं बहुत अच्छी तरह से। देखिए, बच्चों का टाइम फिक्स है स्कूल जाने का, स्कूल में टाइम टेबल होता है, हस्बैंड लोग हैं उनका टाइम फिक्स है, अभी ऑफिस इतने बजे जाना है, इतने बजे लंच होता है, तो हम क्यों नहीं कर सकते? हम भी तो कर सकते हैं ना कि हमने टाइम बना, सबके साथ मिलके एक प्लानिंग कर ली और उसको बना लिया। ये होते हैं, फिर हर एक कोई कहेंगे अरे वाह आप तो बड़े स्मार्ट हो, तो अच्छा लगेगा ना सुन के। अब आता है next point, to don't list. देखिए, हमने टू डू लिस्ट तो सुना ही है कि टू डू लिस्ट होती है, अभी ये ये काम हमने करने हैं। अब मैं बता रही हूँ टू डोंट लिस्ट, और इसके ऊपर तो पूरी वीडियो बन सकती है, एक बहुत बड़ा टॉपिक है, पर मैं आपको बिल्कुल मेन मेन बता रही हूँ कि जैसे मान लीजिए ऑफिस है और ऑफिस में एक एम्प्लॉय है और वो ऑफिस मतलब जाता है और वो बैठता है और वो दस काम लिखता है कि आज के दिन में मुझे ये ये काम करने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। उसमें से वो ये देखे कि आज अगर मैं ये काम नहीं करूँगा तो कितना फ़र्क पड़ेगा, मतलब चल जाएगा कि नहीं, इसको मतलब अपनी प्रायोरिटी फिक्स कर ले कि आज मैंने क्या-क्या काम करने हैं, तो उसके हिसाब से जो ज़रूरी नहीं है, क्योंकि क्या होता है कि हम ना सोचते बहुत हैं ये काम करना होता है नहीं, और टेंशन की वजह से हमारा आज का दिन भी ख़राब हो जाता है। तो पहले ही डिसाइड कर लिया कि हाँ ये काम मैंने कल करना है, मतलब इस काम की इतनी प्रायोरिटी नहीं है, इतनी प्राथमिकता नहीं है, मैं परसों भी कर सकता हूँ, ये मैं नेक्स्ट वीक भी कर सकता हूँ। तो ये चीज़ें पॉइंट करके और फिर हम टेंशन फ्री हो सकते हैं। ये चीज़ आप करके देखिए। फिर आता है इसमें तीसरा पॉइंट कि क्रिएटिव आइडियाज़ यूज़ करने। देखिए, हम बात कर रहे हैं स्मार्टनेस की, स्मार्टली काम कैसे करें, तो अगर हम आइडियाज़ अपने क्रिएटिव बनाएंगे तो बहुत फ़र्क पड़ेगा। फिर तो दूसरे लोग भी देखेंगे, कहेंगे अरे वाह ये तो बड़ा अच्छा किया। जैसे कि आ, मैंने अभी थोड़े दिन पहले ही पढ़ा था कि जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं श्री नरेंद्र मोदी जी, उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा था कि जब भी मैं ट्रैवल करता हूँ, क्योंकि मेरे को ट्रैवल बहुत करना पड़ता है, जब भी मैं करता हूँ तो मैं प्रेफर करता हूँ कि मैं रात को करूँ। रात को करने, देखो रात को सोना ही होता है तो ट्रैवल में सो जाओ, पर जब अगले दिन जाओगे तो काम करोगे तो हम फ्रेश होंगे। मतलब फिर ये नहीं होगा कि भाई जैसे अगर हम सुबह ट्रैवल कर रहे हैं तो हमारा दिन तो वेस्ट हो गया ना, रात को तो सब सो ही जाते हैं, अगले दिन पे बात जाएगी। तो अगर रात को ट्रैवल करेंगे, रात को तो सोने में निकल गया, अगले दिन काम पे। तो ये आइडिया तो बहुत अच्छा लगा था, मतलब आ, मैंने पढ़ा और उसके नीचे बहुत सारे कमेंट्स भी आए, मतलब मतलब लिखा हुआ था कि हाँ ये तो बढ़िया चीज़ है, ये तो सही है, ये ऐसे ही करना चाहिए। अच्छा, इसके अलावा एक मैं और आपको एग्जाम्पल बताती हूँ कि जैसे मान लीजिए कि एक लेडी है और उनका बच्चा है, मतलब थर्ड फोर्थ क्लास में पढ़ता है, वो ना पढ़ाई नहीं करता, बड़ी परेशान रहती है कि पढ़ता नहीं है, पढ़ता नहीं है, सारा दिन जोर ज़बरदस्ती पढ़ पढ़ पढ़, नहीं पढ़ूंगा नहीं पढ़ूंगा, ये करूँगा वो करूँगा। तो ये एक्चुअली क्या हुआ था कि ये मेरे पास आया था मैसेज, तो ये जो मैंने उनको बोला, फिर जो रिजल्ट आया वही मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। तो मैंने उनको ये बोला कि ना आप उससे पूछो कि क्यों नहीं लगता मन, मतलब जैसे उसके साथ थोड़ा सा ना टाइम स्पेंड करो, उसको देखो, उसको ऑब्जर्व करो और आप उससे पूछो कि क्या बात है, मन क्यों नहीं लगता पढ़ाई में। तो उसने वैसा ही किया। मैं आपको <laughs> एग्जाम्पल ही बता रही हूँ कि क्या हुआ था तब। तो उन्होंने पूछा उसे कि आपका मन क्यों नहीं लगता, क्या बात है। तो उसने बोला कि मेरे को क्रिकेट का बहुत शौक है, आप मुझे खेलने नहीं जाने देते। तो फिर उन्होंने जैसे मेरे को बताया, तो फिर जो हमने सलाह दी, फिर उन्होंने उसी पे अप्लाई किया। उन्होंने बोला कि ठीक है, आप हर रोज़ जाओगे क्रिकेट खेलने, शाम को एक घंटा आप हर रोज़ क्रिकेट खेलोगे, पर जाने से पहले आप अपना होमवर्क फिनिश करोगे, जितना लर्न वर्क है या क्लास टेस्ट है पहले उसको सुना के मुझे जाओगे, फिर आप खेलो। एक घंटा खेलो चाहे डेढ़ घंटा खेलो, आपको छूट है, पर उससे पहले आपको ये करना है। और उसके रिजल्ट्स क्या हुए कि बच्चे के अब क्लास में 80% से अबव मार्क्स आने लगे, जो बच्चा पढ़ता ही नहीं था। मतलब अब वो इतनी खुशी खुशी पढ़ता है कि मम्मी को ही बोलता है कि मम्मी चलो पढ़ते हैं, बुक्स निकालते हैं, चलो पढ़ाई करते हैं, और मतलब पढ़ाई करता है, दिल से करता है। और उसके बाद उस खेलने भी भाग जाता है। फिर आके बताता है कि खेल में आज ये हुआ, आज मैंने इतने रन बनाए, आज मैंने इतनी विकेट्स ली, बहुत खुश है वो। उससे क्या हुआ कि मदर भी खुश है। इससे क्या हुआ कि क्रिएटिव आइडिया लगाया ना, मतलब बच्चा पढ़ता नहीं, पढ़ो पढ़ो, जोर ज़बरदस्ती करना, मार पिटाई करना, इससे क्या होता, अब रिजल्ट्स क्या आ रहे हैं, अब बहुत अच्छे आ रहे हैं। फिर इसमें फोर्थ पॉइंट आता है कि टेक्नोलॉजी का, टेक्नोलॉजी का यूज़ करके भी हम स्मार्ट बन सकते हैं। कैसे, इसका भी मैं एक एग्जांपल बताती हूँ कि जैसे एक फ्रेंड है, वो अपने फ्रेंड से मिलने दूसरे शहर गया। मतलब उसने पहले दिन फ़ोन करके उसका सारा एड्रेस पूछ लिया कि ठीक है मैं पहुँच जाऊँगा अगले दिन, आधे घंटे का रास्ता था। और जब वो उसके घर गया, उसको रास्ता ही नहीं मिला, उसको मतलब एड्रेस ही नहीं मिला, पूछ पाछ के ढाई घंटा लग गया उसको। आधे घंटे में जहाँ उसने पहुँचना था वहाँ उसको ढाई घंटा लग गया। अब अगर वो जीपीएस अपना ऑन कर लेता, जैसे होता है ना गूगल मैप वाला, वो ऑन कर लेता तो कितनी इजीली पहुंच जाता। या अपने फ्रेंड को बोलता कि तुम अपनी लोकेशन सेंड कर दो, तो भी आराम से वहाँ पहुंच जाता ट्रैक करता हुआ। मतलब हमें ये जो टेक्नोलॉजी की मैं बात कर रही हूँ ना, कि हमें इसका फ़ायदा उठाना चाहिए। मतलब जहाँ हमें लगे कि हाँ इसका तो हम बेस्ट यूज़ कर सकते हैं, बेस्ट यूज़ कर सकते हैं। ये नहीं कि नहीं नहीं मेरे से नहीं होता, पता नहीं क्या चीज़ है, ऐसा नहीं। मतलब जाना तो था ही उसने, उसका लक्ष्य क्या था, उसका लक्ष्य ये था कि मेरे को अपने फ्रेंड के घर तक पहुंचना है, और वो भी आधे घंटे में, मतलब आधे घंटे का रास्ता था, लग गए ढाई घंटे। तो ये होता है जब हम बात करते हैं ना कि स्मार्टली कैसे करें, मतलब हम जा रहे हैं अपने फ्रेंड के घर, आधे घंटे में ढक उसके घर पहुंच गए और घंटी भी बजा दी, हाँ भाई देखो हम आ गए, ये होता है। फिर आता है इसमें फिफ्थ पॉइंट कि सोशल स्किल्स को अपना के भी हम स्मार्ट बन सकते हैं, अपने रिश्तों को बेहतर बनाकर हम स्मार्ट बन सकते हैं। कैसे, इसका भी मैं एक एग्जाम्पल देती हूँ। जैसे मान लीजिए कि एक आदमी है, उसने अपनी दुकान खोली, वहीं उसका भी एक दोस्त है, उसने भी अपनी दुकान खोली है। दोनों की मान के चलिए कि बिजली की दुकान है, ठीक है, और दोनों सुबह आठ बजे आ जाते हैं और रात को नौ बजे दुकान बंद करके जाते हैं। पर एक की दुकान बहुत अच्छी चल रही है और दूसरे की बिल्कुल नहीं चल रही। एक की दुकान इसलिए अच्छी चल रही है क्योंकि जब उसके दुकान पर कोई कस्टमर आता है वो बहुत अच्छे से अटेंड करता है, पूरा उनका ध्यान रखता है, उनको क्या रिक्वायरमेंट है उस चीज़ का ध्यान रखता है। और कभी किसी का फ़ोन आता है कि हमारे घर में ये प्रॉब्लम हो गई, ये फ्यूज़ हो गया, या ये तार में मतलब शॉर्ट सर्किट हो गया, कुछ भी प्रॉब्लम हो गई, वो तुरंत भेजता है अपने आदमियों को कि तुरंत जाओ उसी समय। मतलब ये स्किल है ना उसकी कि उसने अपने जो कस्टमर्स हैं उनको बांध के रखा हुआ है। वहीं जो दूसरा है वो अपनी दुकान ही चमकाने में लगा रहता है, मतलब उसको लगता है कि एकदम सफाई होनी चाहिए, धूल मिट्टी ना हो। उस चक्कर में, सफाई के चक्कर में कई बार कस्टमर्स ही चले जाते हैं। वो कई बार तो फ़ोन भी अटेंड नहीं करता था। और किसी ने बोला कि हाँ वो भेज देना, हाँ ठीक है भेज दूंगा, आता ही नहीं था, एक पूरा दिन हो गया, दो दिन हो गए, तो लोगों ने उसकी दुकान पे आना कम कर दिया। मतलब अगर सर्विसेज ही नहीं मिलेंगी अच्छी तो हम कहाँ जाएंगे? आप खुद ही देखिए ना, जैसे मान लीजिए हम किसी शॉप पे जाते हैं, हम कुछ उसको बोलते हैं, वो हमें अच्छी सर्विस ही नहीं देता, तो हमारा मन ही नहीं करता उसकी दुकान पे जाने का। हम सोचते हैं चलो अगली बार किसी और दुकान पे जाएंगे, इस पे नहीं आएंगे। और जहाँ हमें सर्विसेज अच्छी मिल रही हैं, शॉपकीपर हमसे बहुत अच्छी तरह बात कर रहा है, हम तो बार बार जाना चाहेंगे उस दुकान पे। बस यही स्किल्स उसने अपनाई थी। कहने को बहुत छोटी सी बात है, पर हुआ क्या, स्मार्टली काम किया। तो देखिए ये तो थे कुछ एग्जाम्पल्स, कुछ बातें। अगर हम इन बातों का ख्याल रखेंगे तो हम यकीनन यकीनन स्मार्ट की कैटेगरी में ज़रूर आ जाएंगे कि देखो कितनी स्मार्टली काम कर रहे हैं। और वैसे ये जो हार्ड वर्क है और ये जो Smart Work है, इनमें बेसिक डिफरेंस क्या है इसके बारे में वैसे तो मैंने क्लियर करने के लिए आपको एग्जांपल्स दिए थे, पर इनमें बेसिक डिफरेंस क्या है इस बारे में मैं बहुत जल्दी वीडियो बनाऊंगी। पर एक बात तो है, देखिए हमें हार्ड वर्क तो करना ही करना चाहिए। जैसे होता है ना कि हार्ड वर्क करने से हमें एक्सपीरियंस आता है, ये तो है ही ना। हार्ड वर्क हम करते हैं तो हमें एक्सपीरियंस आता है और Smart Work एक्सपीरियंस से आता है। तो दोनों हमें करने चाहिए। मतलब हम अगर हार्ड वर्क के साथ साथ Smart Work भी करेंगे तो बहुत फ़र्क पड़ेगा। और है क्या, हल्का सा ट्विस्ट ही तो करना है, बहुत लंबा चौड़ा काम नहीं है, हल्का सा ही बदलाव करना है। मतलब जो हम हार्ड वर्क कर रहे हैं उसको हल्का सा ट्विस्ट देकर उसको स्मार्टली करना है, बस Smart Work करना है, कुछ भी नहीं है। और हमारी एक अलग ही आइडेंटिटी हो जाएगी, यकीनन हो जाएगी। आप करके देखिए। और वैसे आप बताइए कि क्या आपने भी कभी इस तरह से Smart Work किया है, मतलब एकदम से लोगों की नज़रों में आ गया हूँ कि हाँ भाई ये तो बहुत बढ़िया, वाह कमाल हो गई, ये आपने बहुत अच्छा किया। जैसे लोग ऐसे करें कि अरे वाह ये तो कमाल है, इस तरह से कोई आपने भी इस तरह से कोई Smart Work किया तो ज़रूर बताइएगा।
मुझे आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। तो कल फिर मिलूंगी, तब तक स्माइल भी रखिए और पॉजिटिव रहिए और पॉजिटिव सोचिए। और हाँ, अगर आपने मेरा ये यूट्यूब वाला चैनल सब्सक्राइब कर लिया तो आपका बहुत बहुत और बहुत सारा धन्यवाद। नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा, और सब्सक्राइब करने के साथ साथ ना इसमें जो एक बेल का बटन है ये भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी जैसे मैं कोई वीडियो अपलोड करती हूँ आपके पास नोटिफिकेशन या मैसेज आ जाए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, आपको लग रहा है कि हाँ किसी और के काम भी आ सकती है, तो प्लीज़ आप इसको शेयर भी ज़रूर कर लीजिएगा। ठीक, बाय।